हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है एज you like it, जो कि एक ड्रामा है जिसे William Shakespeare के द्वारा लिखा गया है, जिनका जन्म 26 अप्रैल पंद्रह ईस्वी में हुआ था और उनकी डेथ 23 अप्रैल 1616 ईस्वी में इंग्लैंड में हुई थी। ये जो ड्रामा है एज you like it, इसको लिखा गया था और परफॉर्म किया गया था पंद्रह से लेकर 1600 के बीच में किया गया था और इसको फर्स्ट पब्लिश किया गया था 1623 ईस्वी में और इसमें टोटल पाँच एक्ट हैं और इसका जो सेटिंग है वो फॉरेस्ट ऑफ एडन में रखा गया। मतलब मैक्सिमम जो ड्रामा है उसका मैक्सिमम पार्ट कहाँ है, फॉरेस्ट ऑफ एडन में। और इस ड्रामा का थीम है लव और इसका जॉनरा है पेस्ट्रल रोमांस। और इसका सोर्स है, मतलब इस ड्रामा को कहाँ से लिया गया, इसका सोर्स है थॉमस लोज के द्वारा लिखी गई एक प्रोज थी रोमांस रोजालिंड, वहीं से इसको लिया गया है। ओके, तो चलिए इसके मेन कैरेक्टर्स के बारे में हम लोग जान लेते हैं ताकि ड्रामा को समझने में हमें आसानी हो। तो फर्स्ट कैरेक्टर है सर रोलैंड डी बॉयस, जिनके तीन बेटे थे। पहला बड़ा का नाम था ओलिवर, उससे छोटा का नाम था ऑरलैंडो और सबसे छोटा का नाम था जेक्वस। तो इसमें जो हीरो का रोल करता है वो ऑरलैंडो है, उसको हम लोग प्रोटोगोनिस्ट कह सकते हैं, ठीक है। तो सर रोलैंड डी बॉयस के तीन बेटे थे, पहला बड़ा ओलिवर, दूसरा ऑरलैंडो, तीसरा जेक्वस। इसके बाद आते हैं ड्यूक फेडरिक, जिनकी एक लड़की थी जिनका नाम जिनका नाम था सीलिया। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट कैरेक्टर में ड्यूक सीनियर, जो कि ड्यूक फेडरिक और ड्यूक सीनियर दोनों भाई भाई हैं और ड्यूक सीनियर की भी एक बेटी होती है जिसका नाम रहता है रोजालिंड, जो कि इस ड्रामा में हीरोइन का रोल करती है। ओके, वो है। और नेक्स्ट कैरेक्टर है टच स्टोन, जो कि एक जोकर है, लोगों को मनोरंजन करवाता है। ओके, और ये है ड्यूक फेडरिक के कोर्ट में ये काम करता है, टच स्टोन ड्यूक फेडरिक के कोर्ट में। उसका नेक्स्ट कैरेक्टर है एडम, जो कि सर रोलैंड डी बॉयस का एक नौकर रहता है, सर्वेंट रहता है। और उसके बाद नेक्स्ट कैरेक्टर है चार्ल्स, जो कि एक प्रोफेशनल रेसलर रहता है, मतलब ये फाइटिंग कुश्ती लड़ता है। ओके, मैच में हिस्सा लेता है। तो चलिए हम लोग इसको, इस टॉपिक को हम लोग समझते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। सर रोलैंड डी बॉयस के तीन लड़के होते हैं, पहला ओलिवर, दूसरा ऑरलैंडो, तीसरा जेक्वस। तो सर रोलैंड डी बॉयस मरने से पहले अपने बड़े बेटे ओलिवर को जिम्मेदारी देते हैं कि उसके मरने के बाद वह अपने छोटे भाइयों की अच्छी तरीके से देखभाल करे, मतलब सही एजुकेशन दिलवाए तथा सभी ज़रूरत के कार्यों में उनकी सहायता करे, मदद करे तथा प्रो, प्रॉपर्टी का हिस्सा भी उन्हें दे, मतलब उनका सही रूप से देखभाल करे, यही वो कहना चाहते थे। ये सब बताते हुए और सर रोलैंड डी बॉयस की क्या हो जाती है, मौत हो जाती है।
उनके मरने के बाद ओलिवर जो होता है वो सारा प्रॉपर्टी खुद हड़प लेता है और अपने भाइयों को कुछ भी नहीं देता है। मतलब सारा प्रॉपर्टी का मालिक ये खुद, अपने भाइयों को वो फूटी कौड़ी भी नहीं देता है। उनके घर पर एक नौकर रहता है जिसका नाम एडम रहता है। मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि सर रोलैंड डी बॉयस का एक आ, नौकर रहता है जिसका नाम एडम रहता है, ठीक है। तो जिसका नाम एडम रहता है। ऑरलैंडो जो बीच वाला लड़का होता है अपने नौकर एडम से कहता है कि उसके बड़े भाई ओलिवर ने सारा प्रॉपर्टी हड़प लिया है, मतलब हम लोगों को वो कुछ भी नहीं दिया है, सारा प्रॉपर्टी वो खुद रख लिया है और मुझे कुछ भी नहीं दिया है। यही सब बातों का कंप्लेन कर रहा था एडम के पास। कौन? ऑरलैंडो। उसी वक्त वहाँ पर ओलिवर भी आ जाता है और ऑरलैंडो तथा ओलिवर के बीच में लड़ाई स्टार्ट हो जाता है। तो एडम जो होता है वो नौकर किसी तरह से लड़ाई को शांत करवाता है और दोनों वहाँ से मतलब तीनों वहाँ से चले जाते हैं। फिर कुछ टाइम के बाद क्या होता है कि ओलिवर चार्ल्स के पास जाता है। अब ये चार्ल्स कौन है? चार्ल्स एक प्रोफेशनल पहलवान है, रेसलर है, ठीक है। तो ओलिवर चार्ल्स के पास जाता है और उसे कहता है कि यह अफवाह मैंने सुना है कि चार्ल्स तुम्हारा और ऑरलैंडो के बीच फाइट होगी, यह अफवाह मैंने सुना है, यह र्यूमर मैंने सुना है। इस पर चार्ल्स ओलिवर से कहता है कि बिल्कुल सही बात है। तब ओलिवर कहता है कि तुम फाइट में ऑरलैंडो को हरा देना। ओके, चार्ल्स को कहता है कि तुम फाइट में ऑरलैंडो को हरा देना। ओके, तो ओलिवर जानता था कि चार्ल्स से लड़ना मतलब मौत को बुलाना। वो मन ही मन खुश होता है कि यदि फाइट में चार्ल्स ने ऑरलैंडो को मार दिया तो प्रॉपर्टी को लेकर जो अभी झमेला चल रहा है, टेंशन चल रहा है, वो पूरी तरीके से क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ओके, तो रेसलिंग का मैच वहाँ के किंग ड्यूक फेडरिक के वहाँ पर आयोजन किया गया था। ओके, जहाँ सभी लोग रेसलिंग का मैच देखने के लिए उमड़ पड़ते हैं तथा ड्यूक फेडरिक भी अपनी बेटी सिलिया तथा अपनी भतीजी रोजालिंड के साथ रेसलिंग का मैच देखने आते हैं। अब ये रोजालिंड कौन है? मैंने बताया था कि ये ड्यूक सीनियर की बेटी है, इसलिए वो उसकी भतीजी हुई। किसकी? ड्यूक फेडरिक की। रोजालिंड जो कि ड्यूक फेडरिक के बड़े भाई ड्यूक सीनियर की बेटी है, अभी मैंने बताया। तो रेसलिंग स्टार्ट होती है, रेसलिंग का मैच स्टार्ट होता है, सभी खूब मज़े लेकर देखते हैं। सभी को लगभग पता होता है कि चार्ल्स ही जीतेगा क्योंकि वो प्रोफेशनल पहलवान था, उसका रोज का काम था। ओके, जिस वजह से सभी को पूरा कॉन्फिडेंस होता है कि ये जो मैच है कौन जीतेगा, चार्ल्स जीतेगा। पर खुशकिस्मती से क्या होता है कि ऑरलैंडो मैच जीत जाता है।
ड्यूक फेडरिक को पता चलता है कि ओरलैंडो जो मैच अभी जीता है वो वो सर रोलैंड डी बॉयस का बेटा है। ये जानकर वो काफ़ी गुस्सा हो जाता है, क्योंकि ड्यूक फेडरिक और सर रोलैंड डी बॉयस के बीच में काफ़ी पुरानी दुश्मनी थी। इसलिए ड्यूक फेडरिक मैच के स्थान से उठकर गुस्से से वहाँ से चला जाता है। फिर ड्यूक फेडरिक की बेटी सिलिया और और ड्यूक फेडरिक की भतीजी रोजलिन ओरलैंडो से मिलते हैं। रोजलिन ओरलैंडो की फाइट देखकर काफ़ी प्रभावित हो जाती है, मतलब उस पर अट्रैक्ट हो जाती है तथा उसे तथा रोजलिंड को ओरलैंडो से प्यार हो जाता है और बातचीत के दौरान ओरलैंडो को भी रोजलिंड से प्यार हो जाता है, परंतु दोनों कोई एक दूसरे को इजहार करते नहीं है उस वक्त पर। अब चूंकि ड्यूक फेडरिक गुस्से में होते हैं तो उसे ड्यूक फेडरिक को ऐसा लगता है कि रोजलिंड ने ही उसके दुश्मन सर रोलैंड डी बॉयस के लड़कों को उनके पास लड़ाई करने के लिए बुलाई है तथा चार्ल्स से फाइट भी करवाई है। मतलब यह सारा काम रोजलिंड का ही है। वो ऐसा इसलिए सोचता है क्योंकि ड्यूक फेडरिक का बड़ा भाई जो रहता है सीन ड्यूक सीनियर, उसी की बेटी रोजलिंड थी ना, और ड्यूक फेडरिक ने खुद राजा बनने के लिए अपने बड़े भाई ड्यूक सीनियर को फॉरेस्ट ऑफ एडन में पहले ही भिजवा दिया था, मतलब फेंकवा दिया था, उसे बाहर कर दिया था अपने स्टेट से और खुद उसका स्थान लेकर राजा बन गया था। ओके, तो उसे अब सॉरी उसे मतलब ड्यूक फेडरिक को अब ऐसा लग रहा था कि रोजलिंड को वो पिछली वाली जो घटना है उसके पापा को निकालने वाली, वो सारी घटना के बारे में इसको पता चल गया है, जिस वजह से वो मुझसे बदला लेने के लिए ये हरकत कर रही है। मतलब सर रोलैंड डी बॉयस के दोनों लड़के को उनके पास लाई है बदला लेने के लिए, ये सोचकर ओके ये सब कर रही है। चूँकि सिलिया और रोजलिंड दोनों जो बहनें थी वो ड्यूक सीनियर के निकालने के बाद रोजलिंड सिलिया एक ही साथ ड्यूक फेडरिक के घर में रहती थी, इस वजह से दोनों के बीच में काफ़ी अच्छा खासा तालमेल था, दोनों बहनों के बीच में बहुत ज़्यादा प्यार था। ओके, तो अब क्या होता है, अब ड्यूक फेडरिक रोजलिंड के पास गुस्से से जाते हैं। ये सारा मैटर इनको मन मन में ऐसा लग रहा था कि शायद रोजलिंड ने ही ये सब करवाया, इस वजह से ड्यूक फेडरिक काफ़ी गुस्से में होते हैं और वह गुस्से में रोजलिंड के पास जाते हैं और उसे घर छोड़कर जाने को कहते हैं। मतलब ड्यूक फेडरिक कहते हैं कि रोजलिंड से कि तुम अब मेरा घर छोड़कर चली जाओ। तब सिलिया जो होती है ड्यूक फेडरिक की बेटी, रिक्वेस्ट करती है कि रोजलिंड को घर से बाहर ना निकालें, पर ड्यूक फेडरिक नहीं मानते हैं और रोजलिंड को घर से निकल जाने का ऑर्डर दे देते हैं।
तो रोजलिन जाने लगती है तो इस वक्त सिलिया भी कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी और दोनों को मिलकर प्लान बनाते हैं कि हम लोग दोनों घर छोड़ देंगे तथा फॉरेस्ट ऑफ एडन में चले जाएँगे। ओके, जाने से पहले रोजलिन अपना भेष बदलकर एक लड़का बन जाती है और अपना नाम बदलकर ज्ञानीमेड रख लेती है। मतलब रोजलिन ज्ञानीमेड नाम का एक लड़का का वेश धारण कर चुकी थी। सिलिया भी अपना वेश बदलकर एक गरीब औरत बन जाती है तथा अपना नाम सिलिया से बदलकर एलिना रख लेती। मतलब सिलिया एक गरीब औरत बन गई और अपना नाम एलिना रख ली और रोजलिन एक लड़का बनकर अपना नाम क्या रख ली, ज्ञानीमेड रख ली। ओके, तो इन जो इनके घर में होता है ड्यूक फेडरिक का एक जोकर रहता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया था मेन कैरेक्टर्स में, जिसका नाम रहता है टच स्टोन, जो लोगों का मनोरंजन करवाता था। तो रोजलिन और सिलिया टच स्टोन को लेकर फॉरेस्ट ऑफ एडन में चली जाती है। मतलब अब तीनों कोई सिलिया, रोजलिन और टच स्टोन तीनों फॉरेस्ट ऑफ एडन में चले गए। उधर एडम जो कि सर रोलैंड डी बॉयस का नौकर था, वो ऑरलैंडो को बताता है कि उसका बड़ा भाई ओलिवर उसे मारने का प्लान कर रहा है। तो ऑरलैंडो और एडम भी अपना जान बचाने के लिए डर से भागकर फॉरेस्ट ऑफ एडन में चले जाते हैं। मतलब एडम और ऑरलैंडो ये दोनों भी फॉरेस्ट ऑफ एडन चले चले गए हैं और पहले और वो तीनों भी पहले चली गई है। ठीक है, सिलिया, रोजलिन और टच स्टोन वो तीनों भी फॉरेस्ट ऑफ एडन में चले गए। उधर ड्यूक फेडरिक को पता चलता है कि उसकी बेटी सिलिया भी गायब है। तो ड्यूक फेडरिक को लगता है कि उसकी बेटी सिलिया को ऑरलैंडो ने ही भगाया है। तो ड्यूक फेडरिक अपने सैनिकों को ऑर्डर देते हैं कि ऑरलैंडो को पकड़ कर लाए, परंतु ऑरलैंडो घर पर नहीं मिलता क्योंकि वह तो पहले ही भागकर फॉरेस्ट ऑफ एडन चला गया है। तभी ड्यूक फेडरिक ओलिवर तभी ड्यूक फेडरिक ओलिवर मतलब ऑरलैंडो के बड़े भाई को पकड़ कर लाने का ऑर्डर देते हैं। सैनिक ओलिवर को पकड़कर ड्यूक फेडरिक के सामने हाजिर करते हैं। तो ड्यूक फेडरिक हाजिर करते हैं और ड्यूक फेडरिक कहते हैं ओलिवर से कि तुम्हारा छोटा भाई ऑरलैंडो मेरी बेटी सिलिया को भगाकर ले गया है, इसलिए मैं तुम्हें एक साल का समय देता हूँ। इस एक साल के अंदर तुम अपने भाई ऑरलैंडो तथा मेरी बेटी सिलिया को मेरे पास हाजिर करो, नहीं तो तुम्हारा सारा प्रॉपर्टी मैं छीन लूँगा। ओलिवर बड़ा टेंशन में आ जाता है क्योंकि उसे बिल्कुल भी पता नहीं था कि ऑरलैंडो कहाँ गया है, सिलिया कहाँ गई है, और उसे इस चीज़ का जिम्मा ठहराया जाता है कि अगर यदि तुमने खोज कर नहीं लाया तो फिर तुम्हारा सारा प्रॉपर्टी मैं छीन लूँगा। ओके, तो उधर फॉरेस्ट ऑफ एडन में ऑरलैंडो और एडम को ड्यूक सीनियर से भेंट होता है। ड्यूक सीनियर मतलब रोजलिंड के पापा। ड्यूक सीनियर जिसको पहले ही ड्यूक फेडरिक ने फॉरेस्ट ऑफ एडन से फिकवा, फॉरेस्ट ऑफ एडन में फिकवा दिया था ताकि खुद ड्यूक फ्रेडरिक वहाँ का राजा बन सके। ओके, तो ऑरलैंडो अब ड्यूक सीनियर के साथ फॉरेस्ट ऑफ एडन में रहते हैं। उसी फॉरेस्ट में, उसी फॉरेस्ट ऑफ एडन में सीलिया तथा रोजलिन भी है, परंतु इन लोगों का किसी के साथ भेंट नहीं होता है अभी तक। अकेला, अकेले रहने के वजह से ऑरलैंडो के मन में विभिन्न विभिन्न प्रकार के ख्यालात आते हैं। वो रोजलिन को बहुत ज़्यादा मिस करता है, बहुत ज़्यादा याद करता है और उसी को याद करने के दौरान वो पेड़ों पर कविता लिखता है। कौन? ऑरलैंडो। कुछ टाइम के बाद जब रोजलिन और सिलिया उन पेड़ों के पास जाती है और उन पेड़ों पर लिखी कविता को पढ़ती है तो वह जान जाती है कि फॉरेस्ट ऑफ एडन में कौन है, ऑरलैंडो भी है। और कुछ टाइम के बाद क्या होता है, सिलिया और रोजलिंड का जो भेंट होता है वो ड्यूक सीनियर तथा ऑरलैंडो से होता है। चूँकि सिलिया तथा रोजलिंड दोनों भेष बदले हुए थे तो ऑरलैंडो उन्हें पहचान नहीं पाता है तथा ऑरलैंडो सोचता है कि अभी जो दो व्यक्ति मिले हैं ये मेरे एक अच्छे दोस्त बन सकते हैं, अच्छे दोस्त बन गए हैं, सिलिया तथा रोजलिंड। ऑरलैंडो को सिलिया तथा रोजलिंड जो होती है वो ऑरलैंडो को अपने झोपड़ी में ले जाते हैं। उधर ओलिवर पर प्रेशर बना हुआ था तो वह भी ऑरलैंडो को खोजते खोजते फॉरेस्ट ऑफ एडन में आ जाता है। खोजने के दौरान ओलिवर पर एक शेर अटैक करता है। मतलब फॉरेस्ट ऑफ एडन में क्या होता है कि जब ओलिवर घूम रहा था तो उस पर एक शेर अटैक कर देता है, आक्रमण कर देता है। उस समय वहाँ पर ऑरलैंडो आ जाता है, उसका छोटा भाई, और उससे बचा लेता है। अब ओलिवर का जो सोच होता है वह पूरी तरीके से बदल जाता है। वो सोचता है कि मैं अपने भाई के जान लेने के पीछे पड़ा हुआ था, लेकिन मेरा भाई जो ऑरलैंडो है वही आकर मेरा जान बचाया। अब वह पूरी तरीके से बदल चुका था ओलिवर, ठीक है। तो चूंकि शेर से लड़ने के कारण ऑरलैंडो को चोट भी आई थी, तो वह ओलिवर से कहता है, मतलब ऑरलैंडो ओलिवर से कहता है कि तुम उस झोपड़ी में जाकर बता दो कि आज ऑरलैंडो नहीं आएगा, ठीक है। ओलिवर वही करता है, उस झोपड़ी में चला जाता है। और वो झोपड़ी किसका था? वो था सीलिया और रोजलिंड का। तो चूंकि सीलिया एक औरत का वेश धारण की हुई थी, तो जिसे देखकर, मतलब ओलिवर उस सीलिया को देखकर बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो जाता है और उसके प्यार में पड़ जाता है, ठीक है। और वापस आकर अपने भाई ऑरलैंडो से ओलिवर कहता है कि वहाँ पर जो लड़की है उससे मुझे प्यार हो गया और मैं उससे शादी करना चाहता हूँ, ओके। इसी समय सीलिया और रोजलिंड वहाँ पर आ जाते हैं और कहते हैं कि मैं एक जादू करूँगी। मतलब अभी तो रोजलिंड जो है वो ज्ञानीमेट बनी हुई है, वो कहती है ज्ञानीमेट बनकर कि वो कहती है कि मैं कल एक ऐसा जादू करूँगी जिससे जिससे कि ओरलैंडो को उसकी प्रेमिका रोजलिंड उसे कल मिल जाएगी, फिर तुम दोनों शादी कर लेना। वैसे ही वह कल सीलिया तथा रोजलिंड अपने ओरिजिनल रूप में आ जाते हैं, ठीक है, तथा सारी सच्चाई बताते हैं कि उन लोगों ने किस किस तरीके से क्या क्या किया। फिर ओरलैंडो रोजलिंड से तथा ओलिवर सीलिया से, ओरलैंडो रोजलिंड से तथा ओलिवर सीलिया से शादी कर लेते हैं। उधर ओरलैंडो तथा ओलिवर का छोटा भाई जो होता है जेक्वस, वो बताता है आकर कि ड्यूक फेडरिक ने अपना गद्दी छोड़ दिया और वह यह निर्णय लिया है कि अब वह गद्दी अपने बड़े भाई ड्यूक सीनियर को दे देगा। और इस तरीके से सभी आपस में मिल जाते हैं और ये जो ड्रामा है वो फिनिश हो जाता है।